हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे जिसका नाम है vancy and ashu vlogs और मेरा नाम है वंदना। तो आज है फोर्टीन दिसंबर और यहाँ पे सुबह का टाइम, मतलब सुबह क्या मिड मॉर्निंग हो रहा है। ब्रेकफास्ट वगैरह करके हिमांशु अपने काम पे चले गए हैं और यहाँ पे मैं लगा रही हूँ कपड़े। और अभी आपने आपने मेरे परसों के ब्लॉग में देखा हो कि मैंने गेहूं फैलाए थे ना, ये ब्लॉग क्योंकि चौदह दिसंबर का है तो उसी दिन मैंने जो मॉर्निंग के टाइम पे गेहूं फैलाया था, उसके बाद से आपने मेरा ब्लॉग नहीं देखा है। तो बस बीच बीच में आके ना मैं गेहूं को चला रही थी ताकि ना गेहूं पूरा अच्छे से ना सूख जाए। सूखा तो था, बस इधर नमी आ गई थी कि इसकी नमी चली जाए, क्योंकि ना मुझे पिसवाना था ना, तो इस वजह से। तो धूप तो अच्छी खासी निकली है, तो आज ना गेहूँ सूख ही गया था। और फिर अभी मैं आ गई हूँ lunch बनाने के लिए। तो आज मैं lunch में बनाने वाली हूँ मटर और आलू की सब्ज़ी और रोटी। आज बस lunch में आज यही बनाने का मन कर रहा था, दाल खाने का मन नहीं कर रहा था। होता है ना कभी-कभी नहीं मन करता है दाल खाने का, और ठंड में ना थोड़ी सी दाल कम अच्छी लगती है, मतलब मुझे कम अच्छी लगती है, सब्ज़ी मुझे वैसे ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पे पूरी मटर नहीं छीली है क्योंकि मुझे lunch बनाना है, थोड़े बहुत और भी काम है, तो इस वजह से मैंने मटर नहीं पूरा नहीं छीला। जितना मुझे अभी बनाना है ना बस मैंने उतना ही मटर छीला है। और यहाँ पे मैंने दो आलू ले लिए हैं। आजकल जो नए वाले आलू आ रहे हैं ना तो इनके छिलके बहुत ज़्यादा पतले होते हैं, तो उसको ना चाकू से ही बस मैं छील लेती हूँ। जो छिलना होता है ना उससे छीलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ही पतला होता है। अच्छे से वॉश कर दो ना, ना भी छीलो ना तो भी काम चल जाएगा इससे। और देखिए ये जो ब्रेकफास्ट के बर्तन थे ना ये सिंक में अभी तक रखे हुए हैं। वैसे तो ऐसा कभी होता नहीं कि बर्तन रखा रहता है, मतलब कभी-कभी हो जाता है। तो मैंने इधर सब्जी है ना वो धो दी है और यहाँ पे मैं ना थोड़ा सा लहसुन और अदरक ना सिलबट्टे पे ही कूट के पीस लूँगी, क्योंकि ना मैंने वो जो पेस्ट है ना अभी तक बनाया नहीं है। कभी-कभी छोटा काम भी ना इतना बड़ा हो जाता है कि होता ही नहीं है। वो छोटा सा ही काम है पीस के पेस्ट तैयार करके रखना, लेकिन नहीं कर पा रही हूँ मैं, तो बस उसी को सिलबट्टे पे ना मैं पीस रही हूँ। अच्छा पेस्ट तैयार करके रखे रहो ना तो ये जो झंझट है ना, इस झंझट से ना उस टाइम पे छुटकारा मिल जाता है। सब्जी बनाओ ना तुरंत पेस्ट तैयार रहता है, फ्रिज से निकालो और सब्जी बना डालो। <laughs> तो ये सिलबट्टा है, खैर मेरा काम आ जाता है, तो इसको मैंने तुरंत धो के मैंने इधर रख दिया है। जब भी मुझे इस तरह की चीज़ें ज़रूरत पड़ती है तो छो-, छो-, छोटी मोटी चीज़ें पीसनी होती है तो मैं पीस लेती हूँ इसी पे। और अब बस लगा लेते हैं तड़का। तो आज मैं एल्यूमिनियम की कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ क्योंकि husband ने मुझे लोहे की कढ़ाई यूज़ करने से मना कर दिया है। जब से उन्होंने वो अंडा खाया है ना, एक मेरे vlog में आपने देखा होगा जब ब्लैक हो गया था अंडा, ब्राउन हो गया था, ब्लैक तो नहीं हुआ था, तब से ना उनका मन थोड़ा अजीब अलग अजीब सा हो गया है कि मतलब उन्होंने बोला अभी कुछ दिन तक मत बनाओ आयरन की कढ़ाई में, तो फिर इसलिए मैं नहीं बना रही हूँ। और यहाँ पे मैंने तेल में डाल दिया है प्याज को। प्याज को अच्छे से भूनने के बाद जो टमाटर काटे थे वो और सारे जो बेसिक मसाले थे वो अच्छे से डाल के अब इस मसाले को ना अच्छे से भून लेंगे और जब मसाला अच्छे से भून जाएगा ना तो डाल देंगे आलू और मटर। और इस वाले सीज़न में ना जो आलू मटर की सब्ज़ी होती है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और जो मटर आ रहे हैं ना अभी तो इतने मीठे आ रहे हैं कि मैं छीलते छीलते मैंने पाँच छः मटर तो खा ही ली होगी। और यहाँ पे मैंने उस पानी ऐड कर दिया है ग्रेवी के लिए बहुत ज़्यादा नहीं ऐड किया है क्योंकि बहुत ज़्यादा ग्रेवी भी नहीं रखनी है मुझे। और यहाँ पे बस अब मैं गूँथ लूँगी आटा। अच्छा आटा ना बस अब दो या तीन टाइम का ही बस बचा हुआ है। और बस अब गेहूँ तो यार खैर सूख जाएगा, फिर husband लेके चले जाएँगे, पिसवा लेंगे। अब पता है जो बाहर का आटा है ना, मैंने कभी बचपन से उतना खाया ही नहीं बाहर का आटा, तो फिर ना रोटी उतनी पसंद आती नहीं क्योंकि उसमें ना मैदा वगैरह मिला रहता है ना। और तो फिर इसीलिए ना हमारे घर पे खेती भी होती है ना, तो अब हमेशा से घर का ही जो आटा चक्की से पिसा हुआ जो आटा होता है वही खाया है, तो उसी की आदत से ही है। तो शादी के बाद भी घर ही से मतलब मेरे मायके से ही आता है गेहूँ चावल वगैरह, तो फिर मुझे घर का ही अच्छा लगता है। और यहाँ पे जो बर्तन थे सिंक के, ये भी मैंने धो ही डाले क्योंकि ना अच्छा नहीं लगता ना ऐसे सिंक भरा रहता है तो। और फिर इस जो आटा था ना वो भी सेट हो चुका है, जब तक मैंने बर्तन धोया ना तब तक आटा भी थोड़ा बहुत सेट हो गया है। और जो सब्ज़ी है मैंने रख दिया है दूसरे साइड पे, और इधर मैं बना लेती हूँ रोटियाँ। और फिर अभी हिमांशु तो अभी थोड़ी देर में एक्चुअली जहाँ पे उनका काम है ना, यहाँ से बस दो ढाई किलोमीटर की ही दूरी पर है वो, दो जैसे ही खाना बन जाएगा तो मैं उनको कॉल कर दूँगी, फिर वो आ जाएंगे। और खाना बन चुका है और ये जो कपड़े लगाए थे ना मैंने, तो ये कपड़े भी बस धुल चुके हैं, अब मैं इनको धूप में डाल दूँगी। बस अब गेहूँ भी उठाने का टाइम आ गया है क्योंकि धूप ना उधर से जा रही है, इधर ना ज़्यादा देर तक धूप रहती नहीं है, सुबह सुबह आ जाए, सुबह तो बहुत हल्की धूप रहती है लेकिन बाद में ना फिर तेज़ धूप हो जाती है। और मैंने गेहूँ दो दिन खा के देखी ना तो अच्छे से ना सूख गए थे, मतलब कट कट की आवाज़ आ रही थी। तो अब मैं ना गेहूँ को उठा लूँगी, बोरी में भर दूँगी। और इस बार ना मैंने थोड़ा ज़्यादा गेहूँ मैंने सुखाया है क्योंकि लास्ट टाइम पे ना मुझसे गलती से बहुत ही कम गेहूँ नहीं मैंने निकाला था, मतलब पंद्रह सोलह किलो ही गेहूँ था, तो इसीलिए ना इस बार आटा जल्दी ख़त्म हो गया, नहीं तो मेरा ना कम से कम दो महीने चल जाता है। इससे पहले जो पिसा था ना तो दो महीने मेरा नहीं चला है, मुश्किल से एक महीना ही चला है, क्योंकि ऑस्कर रैम्बो है ना और फिर एक बाहर की एक डॉग है ना, तो मैं उसको भी खाना देती हूँ, तो तीन लोग तो यही हो गए, इसलिए ना थोड़ी खपत ज़्यादा हो जाती है। तो कोई बात नहीं, बेचारे वो भी खाना खा लेते हैं ना, तो मुझे बहुत ज़्यादा तसल्ली मिलती है ना। जो बाहर वाली ऑस्कर रैम्बो तो खैर अपने बच्चे ही हैं, इनको तो खाना देना ही है। एक बाहर की फ़ीमेल है ना तो मैं उसको भी खाना दे देती हूँ। उसके बेचारे के आठ बच्चे उसका दूध पीते हैं ना, पता वो इतनी पतली थी ना पहले, इतनी जब उसको बच्चे दूध पीते थे तब मैं उसको खाना उतना नहीं देती थी, कभी दे देती थी कभी नहीं देती थी, डेली नहीं देती थी। लेकिन जब से देने लगी हूँ ना तब से वो बिल्कुल अच्छी खासी हो गई है, हड्डी तो दिख ही नहीं रही है उसकी। और ये है सेवन सोलह दिसंबर की मॉर्निंग का वीडियो। और हाँ, मुझे आप लोगों से ही बोलना था, मेरी एक सब्सक्राइबर थी वो मुझे बोल रही थी कि ये आपने पुराना वीडियो डाला है, अब आपने बोला थर्टीन नवंबर। कभी कभी क्या होता है ना कि दिन और तारीख ना बोलने में मिस्टेक सा हो जाता है, दिमाग में तो लगता है कि हम वही सही बोल रहे हैं लेकिन गलती से निकल जाता है। तो आ, मैं कोई भी पुराना vlog मैं नहीं डालती हूँ, सब कुछ नया और फ्रेश vlog ही होता है। तो ये है ना पंद्रह सोलह दिसंबर की मॉर्निंग का ये vlog है। तो कल रात में ना मैंने राइस बनाया हुआ था, तो राइस ना काफ़ी बचा हुआ था, तो बस अभी मैं उसको फ्राई करने जा रही हूँ। तो आज नाश्ते में ना हम लोग फ्राइड राइस और चाय के साथ खा लेंगे, क्योंकि राइस फिर ख़राब हो जाता। तो बहुत सारी सब्जियाँ मेरे पास पड़ी हुई थी, जैसे कि हम मटर और बीन्स, गोभी, तो ना और हर जो स्प्रिंग अनियन था ना वो, तो वो सब मैंने डाल के नमक और हल्दी डाल दिया है। अब सब्जी को ना पका लूँगी, जब सब्जी अच्छे से पक जाएगा ना तो फिर मैं उसमें राइस ऐड कर दूँगी। और देखिए जो सब्जी है ना वो अच्छे से पक चुकी है। अब मैं इसमें राइस ऐड करके थोड़ी थोड़ी देर ढक के इसको पका दूँगी, फिर उसके बाद बना लूँगी चाय। तो ये है ना हमारा जो आज का ना ये नाश्ता हो जाएगा। तो ब्रेकफास्ट करने के बाद husband तो चले गए हैं अपने काम पे और मैंने भी कर लिया है। और फिर यहाँ पे ना जो डोरमेट था ना तो वो बहुत गंदा हो गया था, तो मैं उसको, अब पानी भी आ रहा था यहाँ पे, तो मैंने सोचा चलो यहाँ पे बैठ के धूप में ना बैठ के इसको धो देती हूँ। और ये जो पाइप है ना, तो मुझे इस पाइप का यूज़ करने में ना इतना गुस्सा आता है। वैसे तो बहुत ईजी रहता है, लेकिन इतना जगह जगह से मुड़ जाता है ना कि उसको सीधा करने में इतना सारा टाइम जो है वो लग जाता है। अच्छा, मेरी सब्सक्राइबर है वो मुझसे इस डोर मैट के बारे में पूछ रही थी, तो ये काफ़ी अच्छा डोर मैट है, खासकर बाथरूम के लिए और किचन के लिए, क्योंकि हम बाथरूम से जब भी आते हैं तो हमारा पैर गीला या चप्पल गीली होती है। तो अगर हम कोई नॉर्मल डोरमेट लेते हैं ना तो उसमें पानी का ना जल्दी सूखता नहीं है, लेकिन इस पर ना आप जैसे पानी डालोगे, जैसे आपका पैर पड़ेगा ना तुरंत पानी को ना एब्जॉर्ब कर लेगा। तो ये husband ही लेकर आए थे और बहुत ही ज़्यादा अच्छा डोरमेट है, दो लेकर आए थे, काफ़ी टाइम पहले लाए थे। तो उसी को बस मैं आज वॉश कर रही हूँ, क्योंकि थोड़ा सा गंदा हो गया था ना, तो उसको धो के आप धूप में डाल दूँगी, सूख जाएगा। फिर बिल्कुल जब कल बिछाऊँगी ना तो बिल्कुल अच्छा सा नया नया लगेगा।
और ये पाइप पाइप भी husband लेके आया था। अच्छा मेरे घर में ऐसा सामान जो होता है ना, जो इस तरह का, जैसे डोरमेट था तो यही लेकर आए थे। थोड़ा सा ना अलग सी अलग सी टाइप की चीज़ें सेलेक्ट करके लाते हैं। तो काफ़ी मतलब यूज़ का मतलब मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और बहुत अच्छा यूज़ भी होता है। तो ये पाइप भी ना कुछ, पाइप तो खैर पहले से हमारे दो, एक जगह है ना, दूसरी जगह पे रखा हुआ था तो पाइप तो वहाँ से लेकर आए थे। नहीं तो मुझे ना बाल्टी से उठा उठा के पानी चारों तरफ़ करना पड़ रहा था। अभी मुझे बहुत ज़्यादा आसान हो गया है। तो ये मेरा काम ना बहुत ज़्यादा आसान कर देते हैं वैसे तो। और यहाँ पे ना ये जो किचन वाली अलमारी है ना, जो ये वाला कैबिनेट है तो इसका अखबार ना बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। मैं बहुत दिनों से सोच रही थी इसको साफ़ करने के लिए तो आज मैं इसको साफ़ कर ही कर ही देती हूँ। क्या होता है ना, इस तरह से जब मैं सफाई करती हूँ ना, इसीलिए मेरा घर थोड़ा सा पूरा घर संभाल पाती हूँ, नहीं तो फिर एक साथ पूरा घर संभालना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे ना न्यूज़पेपर जो है ना, न्यूज़पेपर ही बिछाती हूँ मैं यहाँ पे, तो उस पर ना तेल का काफ़ी स्पॉट लग गया था और गंदा भी हो गया था, तो मुझे न्यूज़पेपर चेंज करना था, जो कि काफ़ी दिनों से मैं सोच रही थी और नहीं कर पा रही थी, तो आज मैंने इसको भी कर दिया है। नहीं तो क्या होता है ना कि पूरा किचन अगर एक साथ करो ना तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, इसीलिए ना बीच बीच में मैं देखती हूँ कि क्या गंदा है तो उसको मैं साफ़ करती रहती हूँ, ताकि ना मुझे पूरा किचन एक साथ ना साफ़ करना पड़े। तो बस दोस्तों इसी के साथ मैं इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ और I hope आपको ये मेरा ब्लॉग अच्छा लगा होगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको मेरे जो vlog हैं वो कैसे लगते हैं। और फिर मैं आपसे मिलती हूँ कल एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.